Hello friend, welcome to my YouTube channel. आज हम बनाने जा रहे हैं chawal ki aate ki fare. बनाना बहुत इजी है फ्रेंड, कोई भी इसे बना सकता है और खाने में हेल्दी भी है, स्वादिष्ट भी है, टेस्टी भी है। तो हम इसको बारिश के समय भी बनाकर खा सकते हैं। हमारे यहाँ तो भैया दूज के त्यौहार जब आता है तो उस पर स्पेशल इसको बनाया जाता है, बट आप किसी भी समय इसको बनाकर इंजॉय कर सकते हैं। चाहे बरसात हो, रैनी सीजन हो या ठंड का समय हो, कभी भी इसको बना बना सकते हैं। चटपटा सा स्वाद में होता है और बनाना इजी भी है। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट कीजिएगा और वीडियो को मैं शुरू करती हूँ। तो मैंने एक कप 250 ग्राम मैंने, हमारे यहाँ इसको मसूर का दाल बोला जाता है, उसने उसको मैंने 250 ग्राम मैंने अच्छे से इसको धो करके भिगो करके दो से तीन घंटे के लिए रख देंगे और फूल जाएगा अच्छे से। तो मैं इसको मिक्सी जार में पीस लूँगी अच्छे से, दरदरा सा पीसेंगे इसको, ज़्यादा पाउडर नहीं बनाना है पीस करके। आप चाहो तो चने के दाल में या मूंग के दाल में, किसी भी दाल में बन जाता है, बनाना इजी है। तो मैंने दो घंटे के बाद इसको पीस लिया है और एक पैन रखा है गैस पे। इसमें मैंने तीन कप 250 ग्राम का ये मेरा कप है, इसमें तीन कप मैंने पानी डाला है, दो बड़ा चम्मच मैंने घी डाला है, देसी घी बनाने के लिए। और इसको ढक कर के रखूँगी, जब तक इसमें एक उबाल नहीं आ जाएगा तब तक मैं इसको अच्छे से पकाऊँगी। स्वाद के अनुसार थोड़ा सा नमक मैंने मिलाया है इसमें। और इसी कप से मैंने तीन कप चावल का आटा लिया है। आप चाहो तो दो कप चावल का आटा, एक कप गेहूं का आटा भी ले सकते हो, बट मैंने तीन कप चावल का आटा लिया है और इसमें अच्छे से डाल करके मिलाना है। और अच्छे से मैंने मिला लिया खूब और थोड़े समय के लिए ठंडा होने के लिए रख दिया था। बाकी इसमें से निकाल करके एक दो मिनट के बाद मैं इसको अच्छे से मसलूँगी। अगर इसमें पानी कम लगे तो इसमें पानी थोड़ा थोड़ा ऐड करके इसको अच्छे से गूँथेंगे कि सॉफ्ट और मुलायम आटा हमारा गूँथ कर रेडी हो जाए। और थोड़ा सा हाथ में घी लगा करके इसे और मसलेंगे। घी मिलाकर जब हम पानी में उबाल लाते हैं और उसमें आटा डाल करके बनाते हैं तो ये बहुत सॉफ्ट और मुलायम बनकर रेडी होता है। खाने में स्वादिष्ट भी होता है और हेल्दी भी होता है। तो हम तब तक इसको सानेंगे, अगर इसमें जितना हमें पानी चाहिए उतना हम इसमें डालेंगे। इस कप से मुझे एक कप पानी टोटल लग गया था गूँथने में। और छोटे-छोटे इसका पार्ट कट कर लेंगे और इसे एक बाउल में रख लेंगे, जिसको हम लोइया बोलते हैं। और एक एक करके इसको बनाएंगे, पूड़ी की तरह बेल लेंगे। ढक कर के रखना है इसको ताकि ये सूखे नहीं। और दाल जो मैंने पीस कर लिया था उसमें सारी इंग्रेडिएंट्स जो है इसको मैं मिला दूँगी अच्छे से। तो मैंने क्या क्या लिया है, जो भी मुझे ज़रूरत है इसमें वो चीज़ें ले, एक चम्मच हल्दी पाउडर लिया है, लाल मिर्च पाउडर लिया है एक चम्मच, एक टीस्पून के बराबर है ये मेरा चम्मच। और थोड़ी सी जीरा लिया है, थोड़ा सा हींग लिया है, और ये अदरक मैंने बारीक पीस कर लिया है। आप चाहो तो कद्दूकस करके भी डाल सकते हो। और थोड़ा सा लहसुन सात आठ कलियाँ था, मैंने इसको छील करके अच्छे से कट कर लिया है। दो तीन हरी मिर्च, स्वाद के अनुसार नमक। अच्छे से इसको मिला लेंगे। इसको मिला करके इसका पेस्ट तैयार कर लेंगे। और उसी बाउल में मैंने उसको साफ़ करके इसमें पानी रख दिया था। इसी भाप पर मैं उसको फरे को उबालूँगी। भाप में वो बनता है। तो मैं एक थाली लिया, इसी से ढक करके इसमें उबाल आने के लिए छोड़ दिया। गैस को लो मीडियम पे ही रखा है। तब तक मैं इसको पूड़ी बना बना करके सारे फरे तैयार कर लूँगी। थोड़ी सी सूखा आटा लगाएँगे और अच्छे से इसका पूड़ी बना लेंगे। और एक कटोरी की मदद से इसका गोल शेप में कटिंग कर लेंगे। जो दाल का मैंने पेस्ट बनाया था उसी को एक एक चम्मच करके सारे पूड़ी जिस जितने हम पूड़ी बनाएँगे उसमें एक एक चम्मच करके भर देंगे। आप चाहो तो थोड़ा ज़्यादा भी भर सकते हो। ज़्यादा भरने से भी स्वादिष्ट होता है और खाने में और स्वाद अच्छा इसका आता है। ज़्यादा भी भर सकते हैं, कम भी भर सकते हैं, जितना हो सकता है हमें उतना इसमें हम भर रहे हैं। और एक एक करके सारी इसी तरह से मैं तैयार कर लूँगी। और एक छन्नी जैसा है, प्लेट है, इसी में मैं सभी एक एक करके रख लूँगी और ढक करके फिर भाप में पकने के लिए रख दिया है। और आप चाहो तो इसी तरह से पूरा एक साथ करके बेल करके कट, कटिंग कर सकते हो। इजी तरीका है बनाना। और एक एक करके मैं सारा तैयार कर लूँगी।
इस तरह से बनाने से फास्ट हमारा काम भी हो जाता है। और एक बार मैं इसको चेक कर ले रही हूँ कि पूरा पका है कि नहीं पका है। तो मेरा पक चुका है और इसको मैं एक प्लेट में निकाल करके कटिंग कर रही हूँ। एक घंटे के लिए रख दिया था ठंडा होने के लिए, ठंडा हो जाए तब इसका कटिंग करें तलने के लिए। तो मैंने तलने के लिए कटिंग कर लिया है और एक पैन में थोड़ा सा तेल डाला है, रिफाइन ऑयल, और एक एक करके सारे पीस मैं इसी में डाल करके अच्छे से फ्राई कर लूँगी। पलट पलट करके फ्राई करना है फ्रेंड, गैस को लो मीडियम पे ही रखना है। पाँच से सात मिनट हो गया इसको फ्राई करते हुए और ये मेरा फ्राई होकर रेडी हो गया है। इसको मैं एक प्लेट में निकाल लूँगी एक एक करके। और जब भी खाना आपको जी करे चटपटी खाने के लिए तो आप इसको बनाकर इंजॉय कर सकते हैं चाय के साथ या किसी भी चटनी के साथ। खाने में बहुत स्वादिष्ट और यम्मी भी है। तो फ्रेंड एक तोड़ के दिखा रही हूँ कितना मुलायम और सॉफ्ट बनकर रेडी हुआ है। अभी बहुत गर्म है इसको, फिर भी मैं तोड़ के दिखा रही हूँ। कितना अच्छा लाजवाब बनकर रेडी हुआ है। आप घर पे बनाकर खाकर एक बार ट्राई करके ज़रूर देखना और कमेंट करना ना भूलना कैसा बना है मेरा चावल के आटे का फर्रे। तो फ्रेंड वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा मेरे वीडियो को। आप भी बनाकर घर पर खाओ, बहुत स्वादिष्ट होता है। जब हम इसमें घी डाल करके बनाते हैं तो बहुत स्वादिष्ट होता है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। Bye bye.